नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धनवीर और स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं Jagannath Puri Mandir के बारे में, ठीक है। तो बने रहे दोस्तों वीडियो के अंत तक। इस वीडियो में आपको Jagannath Puri Mandir की ए टू जेड जानकारी मिलेगी, कैसे जाएं, कहाँ जाएं और किस तरह से। आपको वीडियो देख के बहुत ही ज़्यादा आनंद आएगा दोस्तों, और अगर आनंद नहीं आएगा ना तो पैसे वापस कर दूंगे आपका, ठीक है दोस्तों। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक और वीडियो का मजा लीजिए और भगवान Jagannath Puri की आ, यहाँ का जो जुड़ी इतिहास है उसके बारे में जानिए और मजा कीजिए।
Puri का जगन्नाथ मंदिर भगवान जगन्नाथ मुख्य हिंदू मंदिर में से एक है, जिन्हें भगवान विष्णु का ही एक रूप माना जाता है। यह मंदिर भारत के महत्वपूर्ण तीर्थ यात्रा गंतव्यों में से एक और साथ ही भारत के मुख्य चार धामों में से एक है। जगन्नाथ मंदिर भारत के पूर्वी तट पर उड़ीसा राज्य के पूर्व में स्थित है। इस मंदिर का निर्माण राजा इंद्रद्युम्न ने करवाया था। सभी हिंदू इस मंदिर को काफ़ी पवित्र मानते हैं और विशेष वैष्णव धर्म के लोग इन्हें काफ़ी मानते हैं। बहुत से महान संत जैसे आद्य शंकराचार्य, रामानंद और रामानुज काफ़ी हद तक मंदिर के इतिहास से जुड़े हुए हैं। रामानुज ने भी मंदिर के पास अमर मुठ और गोवर्धन मुठ की स्थापना की और साथ ही गुड़िया वैष्णव भी भगवान Jagannath Puri करते हैं। इनके स्थापक चैतन्य महाप्रभु भी Puri में से एक रहते हैं। इस मंदिर में तीनों मुख्य देवताओं की मूर्तियां बनी हुई है और साथ ही मंदिरों को प्राचीन रीति रिवाजों से सुशोभित भी किया गया है। भारत के दूसरे हिंदू मंदिरों में से बने देवताओं की की पत्थरों की मूर्तियों की तरह भी यहाँ भी भगवान जगन्नाथ की पूरी मूर्ति की बनी हुई है और प्राचीन रीति रिवाजों के अनुसार हर बारह या उन्नीस सालों में मूर्ति का बदल दिया जाता है। Jagannath Puri Mandir में अक्सर बहुत से त्योहारों का आयोजन किया जाता है। मंदिर में हर साल आयोजित किया जाने वाले त्योहारों में लाखों श्रद्धालु जाते हैं। यह मंदिर विशेष अपनी पूज्य महीनों में से बनाई जाने वाली वर्षीय रथ यात्रा के लिए प्रसिद्ध है। इस त्योहार में भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा के विशाल मूर्ति की पूजा भक्तों द्वारा की जाती है। मंदिर में सोलह दिनों तक चलने वाली वार्षिक पूजा भी की जाती है, जिसकी शुरुआत हिंदू मंदिर महीने में महालय के आठ दिन पहले ही हो जाती है। इस पूजा की शुरुआत देवी बिमला से होकर विजयदशमी को पूजा खत्म होती है। पूजा के दौरान मंदिर में स्थापित सभी मूर्तियों की पूजा की जाती है।
हर साल अक्षय तृतीया को यह उत्सव मनाया जाता है, जिसे रथ यात्रा के दौरान उपयोग किए जाने वाले रथ को बनाने की शुरुआत की जाती है। इसे विश्व संक्रांति और मेष संक्रांति के नाम से भी जाना जाता है। मंदिर में मनाए जाने वाला यह एक विशेष उत्सव है। ज्येष्ठ महीने की पूर्णिमा को देवताओं को विशेष स्नान करवाया जाता है। स्नान यात्रा में देवताओं की सभी मूर्तियों को नहलाया जाता है। हर साल भगवान जगन्नाथ बलभद्र सुभद्र के सुदर्शन की मूर्तियों को ज्येष्ठ पूर्णिमा में आयोजित स्नान यात्रा के बाद सतर्कता के से इस पर्व को मनाया जाता है। इसलिए इस पर्व में श्रद्धालुओं को उपस्थित रहने की इजाज़त नहीं है। यहाँ जाने की बजाय इस दिन श्रद्धालु ब्रह्मगिरी अपने पसंदीदा देवताओं को देखने जाते हैं, जहाँ भगवान विष्णु का एक और अवतार हमें देखने को मिलता है। इसके बाद रथ यात्रा के सबसे दिन पहले दिन लोगों को पहले भगवान की पहली झलक दिखाई देती है, जिसे नवयौवन भी कहा जाता है। कहा जाता है कि स्नान करने के बाद देवता बीमार हो जाते हैं और इसके विशेष वक्त पंद्रह दिनों तक उनका इलाज करते हैं। इस समय में देवी देवताओं को पकाया हुआ खाना नहीं दिया जाता है। भगवान जगन्नाथ की पूजा Puri के पवित्र स्थान में की जाती है, लेकिन जून जुलाई के महीने में मूर्तियों को बड़ा ठंडा Puri का मुख्य मार्ग पर लाया जाता है और श्री गुंडिया मंदिर से लिया जाता है। मंदिर ले जाने समय भगवान श्री मूर्ति को एक विशाल रथ में जाता रखा जाता है और मंदिर ले जाते समय श्रद्धालु इस रथ के दौरान भी करते हैं। इसी उत्सव को रथ यात्रा के नाम से जाना जाता है, जिसका अर्थ रथ की यात्रा करने से होता है। भगवान का रथ विशाल काया लकड़ियों का बना हुआ होता है। हर साल यात्रा के लिए एक नए रथ का निर्माण किया जाता है। भगवान जगन्नाथ का रथ तकरीबन 45 फीट ऊंचा और 35 फुट फीट चौकर है। इसे बनाने में तकरीबन दो महीनों का समय लगता है। Puri के मंदिरों को रहने रंगने वाले आर्टिस्ट ही इस रथ को सजाते हैं। रथ को फूलों और लकड़ी के पहियों से सजाया जाता है और रथ साथ ही रथ में बनाने वाले सारथी और घोड़े भी बने हुए होते हैं। रथ में भगवान के सिंहासन के पीछे कमाल भी बना हुआ होता है और स्थानिक लोग रथ यात्रा को भी गुंडीचा यात्रा के नाम से भी जानते हैं। रथ यात्रा से जुड़ी हुई सबसे पसंदीदा रीति रिवाजों से और छेरा प्रहा शामिल है। उत्सव के समय गजपति राजा सफाई कर्मचारी की वेशभूषा पहनते हैं और देवी देवताओं के चारों तरफ सफाई करते हैं।
रथ के दौरान यात्रा पर जाने से पहले ही गजपति राजा रास्तों की सफाई पर लेते हैं और रास्तों पर चंदन एवं पाउडर का पानी भी छिड़कते हैं। रीति रिवाजों के अनुसार गणपति राजा को भी यहाँ कालिक साम्राज्य का सबसे ऊंचा व्यक्ति माना जाता है और गजपति राजा आज भी जगन्नाथ मंदिर से सेवा प्रदान करते हैं। इस तरह के रीति रिवाजों से यह सिद्ध होता है कि जगन्नाथ में भक्तों के बीच किसी तरह का भेदभाव नहीं किया जाता। छेरा पहरा को दो दिन में मनाया जाता है, जिसे पहले दिन का उत्सव रथ यात्रा के पहले दिन मनाया जाता है और उत्सव के अंतिम दिन को भी छेरा पहरा के दूसरे दिन के रूप में मनाया जाता है। इस दिन के देवताओं को पुनः श्री मंदिर ले जाने जाया जाता है और दूसरे रीति रिवाजों के अनुसार देवताओं को भी श्री मंदिर के बाहर लाकर पहाड़ी वजी से रथ की तरह से ले जाया जाता है। रथ यात्रा में जगन्नाथ मंदिर से तीनों भगवान की मूर्तियों को लेकर गुंडीचा मंदिर ले जाया जाता है, जहां उन्हें नौ दिनों तक रखते हैं। इनके बाद देवताओं को पुनः बहुत यात्रा में श्री मंदिर ले जाया जाता है। वापस ले जाते समय तीनों देवताओं को मासी मंदिर के पास रुकाया जाता है और देवताओं को पोड़ा पीढ़ी एवं प्रकार का केक का भोग लगाया जाता है। साधारणतः उड़ीसा के लोग उसका सेवन करते हैं। पौराणिक समय से ही रथ यात्रा की प्रजा जगन्नाथ में चली जाती है, आ रही है और ब्रह्मा पुराण ब्रह्मा पुराण और स्कंद पुराण में भी इसमें इसका उल्लेख दिखाया जाता है। साथ ही कपिला संहिता में भी हमें रथ यात्रा का उल्लेख दिखाई देता है। मुगल काल में भी जयपुर राजस्थान के राजा राम सिंह ने 18वीं शताब्दी में रथ यात्रा का उल्लेख किया है। उड़ीसा में मयूरभंज और उर्ला खेमुंगी के राजा भी रथ यात्रा का आयोजन करते थे। उस समय Puri में आयोजित किया जाने वाला यह सबसे विशाल उत्सव मंदिर है। जय जगन्नाथ।